जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। और आज हम लोग परंपरागत जो पुरस्कार मिलते आए हैं उसके बारे में जानेंगे और इससे रिलेटेड जो हैं प्रश्न जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और ये सभी प्रश्न किसी न किसी एग्जाम में पूछे हुए हैं, उसी प्रश्नों को लेकर के आए हैं। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न कह रहा है दोस्तों कि कालिदास सम्मान किस क्षेत्र में योगदान हेतु दिया जाता है। तो कालिदास सम्मान बताना है आपको किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो कालिदास सम्मान जो है ये कला क्षेत्र में दिया जाता है। तो याद रखिए, क से कालिदास और क से कला क्षेत्र में। देखिए दोस्तों, तो कालिदास सम्मान जो है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा रूपकर कलाओं के क्षेत्र में सृजनात्मक श्रेष्ठता हेतु प्रदान किया जाता है। और मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा वर्ष 2018 का देखिए तो प्रतिष्ठित जो कालिदास पुरस्कार जो है अंजिल एला मेनेन दृश्य कला के क्षेत्र को प्रदान किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों कि शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किस क्षेत्र में योग्यता प्रदर्शित करने हेतु दिया जाता है। तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है ये देखिए दोस्तों तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में दिया जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। इसका आंसर सी हो जाएगा, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र। भारतीय औद्योगिक तथा वैज्ञानिक अनुसंधान परिषद जो सी एस I R के द्वारा देखें तो उन्नीस सौ सत्तावन में, डेट को भी याद रख सकते हैं, उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न को है दोस्तों कि मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे। मैग्सेसे पुरस्कार जो दिया जाता है जिसको रेमन मैग्सेसे कहा जाता है, तो इस पुरस्कार के पहले भारतीय विजेता कौन थे बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों विनोबा भावे, आंसर डी सही हो जाएगा। आपको याद होगा दोस्तों कि फिलीपींस के रहने वाले थे मैग्सेसे और इन्हीं के द्वारा मैग्सेसे फाउंडेशन द्वारा उन्नीस सौ सत्तावन के द्वारा स्थापित मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्तकर्ता प्रथम भारतीय आचार्य विनोबा भावे थे। उन्हें वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में सामाजिक न्याय एवं शांति निर्माण के अंतर्गत भूदान आंदोलन के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया था। इसे देखें तो एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है दोस्तों ये बताना है कि किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार का अगर देखें दोस्तों तो इसका सही आंसर हो जाएगा खेलकूद के उत्कृष्ट प्रशिक्षण हेतु। यानी कि देखें तो जो खेल कूद में उत्कृष्ट प्रशिक्षण हेतु द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रदान किया जाता है। यानी कि जो प्रशिक्षण होते हैं उसमें जो प्रशिक्षण कराते हैं जिसको हम लोग कोच कहते हैं, तो उन्हीं को ये पुरस्कार दिया जाता है।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि खेल कूद में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? और मान लीजिए कोई आदमी खेल कूद में अच्छा काम कर रहा है, सबसे अच्छा प्रदर्शन कर रहा है, तो उसे कौन सा पुरस्कार दिया जाएगा? तो खेल कूद में उत्कृष्टता के लिए देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा सही आंसर आपका बी, अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि खेलकूद की उत्कृष्टता के लिए अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। खेलकूद में उत्कृष्टता के लिए दिए जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार अगर देखें तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार होता है। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देखें तथा अर्जुन पुरस्कार खिलाड़ियों को उनकी चार वर्ष की उपलब्धियों के आधार पर दिए जाते हैं। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि सबसे उत्कृष्ट पुरस्कार कौन है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। और अब ऑप्शन के अनुसार से यहाँ देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा अर्जुन पुरस्कार। ये दोनों देखिए दोस्तों तो चार वर्ष में दिया जाता है, जो चार वर्ष तक अच्छा उपलब्धि हासिल करता है उसी को दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि अर्जुन पुरस्कार के साथ कितनी धनराशि मिलती है? अर्जुन पुरस्कार के साथ अगर धनराशि की अगर बात करें दोस्तों तो ये सही आंसर हो जाएगा आपका तीन लाख रुपए। याद रखिएगा कितना पुरस्कार दिया जाता है तो तीन लाख रुपए देता है। तो अर्जुन पुरस्कार खेल में श्रेष्ठ प्रदर्शन हेतु प्रदान किया जाता है और वर्तमान में पुरस्कार की राशि इसमें देखें दोस्तों तो पाँच लाख रुपया नगद कर दिया गया है। और आ, मतलब इसमें अगर देखें तो ये प्रश्न जो थोड़ा है पुराना है, इसके चलते उसमें आंसर अभी तीन लाख दिया है, लेकिन अभी आपको ध्यान में रखना है कि वर्तमान में इसमें पाँच लाख दिया जाता है। अब हम लोग को वर्तमान में याद रखना है। और पूछ देगा कि पहले कितना दिया जाता था तो पहले तीन लाख रुपया दिया जाता था। दोनों को ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री कौन थी? तो याद रखिएगा पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री की बात किया जा रहा है तो नरगिस दत्त थी। याद रखिएगा कौन? नरगिस दत्त, मतलब नरगिस दत्त जो संजय दत्त की माँ थी। तो यहाँ पर देखिए बी आंसर सही हो जाएगा। पद्मश्री पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहले भारतीय अभिनेत्री नरगिस दत्त थी, जिन्हें वर्ष देखिए तो उन्नीस सौ अंठावन में यह पुरस्कार दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न का सम्मान प्रदान नहीं किया गया है? तो इसमें बताना है कि इसे भारत रत्न पुरस्कार जो है वो नहीं प्रदान किया गया है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो इसमें सही आंसर हो जाएगा राज कपूर को। राज कपूर को देखें तो भारत रत्न अवार्ड नहीं दिया गया था। तो याद रखिएगा भारत रत्न जो है वो सम्मान जो है कला के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में और विज्ञान के क्षेत्र में ये प्राप्त होता है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो इसमें जो है आपका उस्माद बिस्मिल्लाह खां को मिला है, सत्यजीत रे को मिला, लता मंगेशकर को भी दिया गया है, जो फिलहाल में लता मंगेशकर अभी एक्सपायर की हैं। ये सभी जो देखें तो भारत रत्न प्राप्त करता थे, जबकि राज कपूर को ये अवार्ड अभी तक नहीं मिला है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए दोस्तों, तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है भारत रत्न। अगला प्रश्न दोस्तों कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला साहित्यकार हैं। तो प्रथम है इसलिए सब इम्पोर्टेंट है, तो याद रखिएगा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला साहित्यकार। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला अगर साहित्यकार की अगर बात करें दोस्तों तो हो जाएगा आशा पूर्णा देवी। इसका आंसर ए सही हो जाएगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम जो है महिला साहित्यकार हैं जो बांग्ला लेखिका थी आशा पूर्णा देवी। उन्हें वर्ष देखें तो 1976 में उनकी उत्कृष्ट कृति जो था प्रथम प्रतिश्रुति, इसका लेखक था प्रथम जिसे उन्हें सम्मान मिला था वो था आपका प्रथम प्रतिश्रुति के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न प्रदान किया गया? तो इसमें बताना है कि कौन से ऐसे विदेशी नागरिक हैं जिनको भारत रत्न दिया गया। तो इसमें देखिएगा दोस्तों, तो पता है कि विदेश में सबसे चर्चे में रहे उस व्यक्ति का नाम बहुत इम्पोर्टेंट है और इनको भारत रत्न दिया गया था और ये पाने लायक थे भी। तो इनका नाम है नेल्सन मंडेला। आपको पता होगा कि नेल्सन मंडेला जो है दक्षिणी अफ्रीका में गोरी सरकार के विरुद्ध गांधीवादी मूल्यों के आधार पर आंदोलन चलाने वाले तथा दक्षिणी अफ्रीका की गोरी सरकार के द्वारा फैलाए गए जाति विदेश जो समाप्त करने के लिए शांतिपूर्ण ढंग से इन्होंने जो है लड़ाई लड़ी थी। इसके लिए 1990 में भारत रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया। तो याद रखिएगा कब, 1990 में। एक कोले मतलब दक्षिण अफ्रीका में देखो तो कोले मतलब काले और गोरे लोगों के लिए बहुत लड़ाई लड़े थे, क्योंकि वहाँ की गोरी सरकार थी और काले लोगों को महत्ता नहीं दिया जाता था। इसी चलते वहाँ पर देखिए तो नेल्सन मंडेला ने इसके लिए बहुत संघर्ष किया था। काफ़ी दिनों तक इन्होंने जेल में भी रहा था और नेल्सन मंडेला ने कहीं का एक स्टेटमेंट दिया था दोस्तों कि वीपन is a मतलब शिक्षा जो है वो सबसे बड़ा हथियार है आपके पास, education is the power of weapon, ऐसे करके उन्होंने दिया था। तो इनकी बातों को पढ़िएगा, काफ़ी इन्होंने अच्छी अच्छी बातें को बताया है और उन्होंने अपनी जो है ज़िंदगी में बहुत उपलब्धियाँ भी हासिल की है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि प्रथम बार भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष में दिया गया, यानी कि भारत रत्न पुरस्कार जो है कब से देना शुरू हुआ था इसके बारे में। तो ये देखिए दोस्तों, तो भारत रत्न पुरस्कार देने की परंपरा शुरू हुई थी पहली बार उन्नीस सौ चौवन में। तो इसको ध्यान में रखिएगा, भारत रत्न पुरस्कार जो है भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और इसकी स्थापना देखिए तो 2 जनवरी, याद रखिएगा 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन, 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। और प्रथम भारत रत्न पुरस्कार वर्ष उन्नीस सौ चौवन में ही डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी एवं सी वी रमन को दिया गया था। तीन व्यक्ति को दिया गया था। तो तीनों इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार मिला है। जो आपके उपराष्ट्रपति थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि उन्नीस सौ बानवे में J R D Tata, J R D Rai Tata को किस सम्मान से अलंकृत किया गया था? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जे आर डी टाटा आपको पता होगा कि इनको कौन सा सम्मान दिया गया था, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। तो उन्नीस सौ बानवे में इनको देखिए दोस्तों तो भारत रत्न दिया गया था। तो याद रखिएगा भारत रत्न जो है सम्मान जो है जे आर डी टाटा को उन्नीस सौ बानवे में, और इनके साथ देखें तो सत्यजीत रे को उन्नीस सौ बानवे में और साथ में सी सुब्रमण्यम उन्नीस सौ अंठानवे में प्राप्त हुए थे। तो थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो आपको सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है यहीं पर भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किए गए थे जे आर डी टाटा को। कब किया गया था दोस्तों? तो उन्नीस सौ बानवे में किया गया था, क्योंकि एक उद्योगपति है, उद्योगपति को मिला था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि व्यास सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? व्यास सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? देखिए ये सब प्रथम है इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इससे ज़्यादा क्वेश्चन जो है प्रथम और करेंट से पूछा जाता है कि वर्तमान में किसे दिया गया है। तो प्रथम को ध्यान में रखना है और वर्तमान में किसे दिया जा रहा है। सारे अवार्ड को वर्तमान यानी करंट अफेयर से आप इसको समझ लीजिएगा और प्रथम में कब दिया गया था और किस व्यक्ति को दिया गया था, ये इंपॉर्टेंट रहता है। तो व्यास सम्मान पाने वाले प्रथम महिला कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों चित्रा मुदगल। याद रखिएगा चित्रा मुदगल ये प्रथम जो आ, महिला थी जिन्होंने व्यास सम्मान पाने वाली भारतीय महिला। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो ये व्यास सम्मान पाने वाली प्रथम महिला चित्रा जो है आपका मुगदल थी। उन्हें वर्ष 2003 में उनकी रचना आवा, याद रखिएगा कौन सी रचना के लिए मिला था, आ अवा, आवा रचना के लिए यह पुरस्कार दिया गया था। तथा के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा हिंदी के प्रसिद्ध लेखक लेखक जो हैं लीलाधर जुगली को वर्ष 18 में पुरस्कार दिया गया। और 19 में भी देखिए दोस्तों तो नासीरा शर्मा को व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो थोड़ा सा जो है कोरोना के काल में भी जो जो चीज़ें हुआ है उसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि स्वर्ण कमल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? स्वर्ण कमल बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। स्वर्ण कमल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो हो जाएगा सिनेमा क्षेत्र में दिया जाता है, यानी कि फिल्म इंडस्ट्री के क्षेत्र में। तो स्वर्ण कमल तथा रजत कमल दोनों याद रखिएगा पुरस्कार जो है वो सिनेमा यानी फिल्म के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ फिल्मों को प्रदान किया जाता है। स्वर्ण कमल और रजत कमल दोनों पुरस्कार। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति कौन है?
तो बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति, इसको बताना है कि कौन है। तो सही इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों वी एस नायपॉल। कौन हो जाएगा दोस्तों? वी एस नायपॉल। तो याद रखिएगा बुकर पुरस्कार जीतने वाले भारतीय मूल के प्रथम व्यक्ति जो है वी एस नायपॉल है। इन्हें देखिए दोस्तों तो इन ए फ्री स्टेट के लिए वर्ष 1971 में पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो याद रखिएगा इन ए फ्री स्टेट के लिए 1971 में यह पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, तो नोबेल पुरस्कार जो है किसके द्वारा दिए जाते हैं बताना है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों स्वीडिश अकादमी के द्वारा दिया जाता है। याद रखिएगा नोबेल पुरस्कार जो है द रॉयल स्वीडिश अकादमी के द्वारा प्रदान किया जाता है। नोबेल शांति पुरस्कार के लिए फैसला करने के लिए अल्फ्रेड नोबेल ने अपनी वसीयत में देखे दोस्तों तो नॉर्वे की संसद को अधिकृत किया था। तो ये जो आपको पता होगा कि नोबेल पुरस्कार जो है इससे बड़ा पुरस्कार कोई नहीं होता है। और इस पुरस्कार में देखें तो अल्फ्रेड जो नोबेल थे उन्होंने अपनी वसीयत बेच करके इसकी शुरुआत की थी, यानी अपने वसीयत जिसका वो कमाया हुआ था वो संसद को सौंप दिया था। उसके आधार पर इसके एक अकादमी की स्थापना हुई, उसी अकादमी के माध्यम से आज भी ये पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि चक्रधर फेलोशिप किसके लिए दी जाती है? चक्रधर फेलोशिप अगर देखें दोस्तों तो ये दिया जाता है शास्त्रीय संगीत के लिए। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, चक्रधर फेलोशिप किसके लिए दी जाती है? तो शास्त्रीय संगीत के लिए दी जाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, चक्रधर फेलोशिप शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दी जाती है। और ज्ञातव्य है कि यह देखें जो रायगढ़ के राजा थे राजा चक्रधर सिंह स्वयं एक अच्छे तबला वादक थे तथा इन्हीं के संगीत पर इनकी कई पुस्तकें भी छपी है और इसी चलते ये पुरस्कार भी दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों कि किस क्षेत्र में श्रेष्ठता के लिए महाराणा प्रताप पुरस्कार दिया जाता है? तो बताना है किस क्षेत्र में श्रेष्ठता के लिए महाराणा प्रताप पुरस्कार दिया जाता है। तो हो जाएगा दोस्तों आपको पता होगा कि खेल के क्षेत्र में दिया जाता है महाराणा प्रताप पुरस्कार। महाराणा प्रताप पुरस्कार की स्थापना देखें तो वर्ष उन्नीस सौ बयासी तिरासी में हुआ था। याद रखिएगा कब हुआ था? उन्नीस सौ बयासी तिरासी में हुआ था। यह पुरस्कार खेलकूद के लिए अर्थात खिलाड़ियों को दिया जाता है। याद रखिएगा खेलकूद के लिए खिलाड़ियों को दिया जाता है महाराणा प्रताप पुरस्कार। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीयों में से किसे विशिष्ट ऑस्कर सम्मान प्रदान किया गया था?
तो निम्नलिखित भारतीयों में से किसे विशिष्ट ऑस्कर सम्मान प्रदान किया गया था? तो ये हो जाएगा दोस्तों सत्यजीत रे को प्रदान किया गया था। इसका आंसर सी हो जाएगा। पता होगा कि वर्ष उन्नीस सौ बानवे में सत्यजीत रे की फिल्म जो थे उसे विशिष्ट योगदान के लिए जो है विशिष्ट ऑस्कर सम्मान प्रदान किया गया था। तो फिल्म के लिए इन्हें दिया गया था विशिष्ट ऑस्कर सम्मान। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों कि भारतीय ज्ञानपीठ के द्वारा सम्मानित व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन है? तो भारतीय ज्ञानपीठ के द्वारा सम्मानित व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन है बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जो है फिराक गोरखपुरी। याद रखिएगा कौन है, फिराक गोरखपुरी। वर्ष देखें तो इनको उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में उर्दू शायर फिराक गोरखपुरी को उनकी कृति गुलाम नगमा, याद रखिएगा इनकी कृति गुलाम नगमा के लिए ज्ञानपीठ सम्मान दिया गया था। अगला प्रश्न दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी नागरिक को भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया? तो ये भी थोड़ा सोचने वाली बात है कि भारत के नागरिक मतलब भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है पाकिस्तानी व्यक्ति को दिया गया था। तो ये किसको दिया गया था दोस्तों? तो खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था। इसका आंसर सी हो जाएगा। पता होना चाहिए कि पाकिस्तान के उत्तरी पश्चिमी सीमांत प्रदेश जो पेशावर में 1890 ईस्वी में जन्मे खान अब्दुल गफ्फार खान ने भारतीय उपमहाद्वीप में साम्राज्यवाद के अंतिम दिनों में ब्रिटिश शासन के विरुद्ध अहिंसात्मक प्रतिरोध किया था और उन्हें देखें तो बादशाह खान और सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सीमांत गांधी के नाम से किन्हें जाना जाता है, तो ये हो जाएगा आपका खान अब्दुल गफ्फार खान को ही जाना जाता है। और वर्ष देखें तो उन्नीस सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के शताब्दी समारोह में भाग लेने वह भारत आए थे, जिसमें उन्हें दो वर्ष के बाद देखें तो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो याद रखिएगा कब दिया, किसे दिया गया था, खान अब्दुल गफ्फार खान को कब दिया गया था, तो उन्नीस सौ सतासी में दिया गया था। और पता होगा कि खान अब्दुल गफ्फार खान को ही देखें तो बादशाह खान और सीमांत गांधी भी कहा जाता है। तो सीमांत गांधी किसे कहा जाता है बहुत बार बार पूछा जाता है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही। ऑस्कर पुरस्कार से संबंधित प्रश्न इतना ही है दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में और कुछ अच्छा टॉपिक लेकर के, ऐसे हैं हम इतिहास के भी टॉपिक सारा कवर कर रहे हैं, लेकर के आएंगे। और वीडियो को आप लोग कंटिन्यू देखिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए और मेरा सब्सक्राइबर को बढ़ाइए दोस्तों। आप लोग सभी का विनती है मतलब मेरे तरफ से कि आप सभी थोड़ा सा मेरा भी सहयोग करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।